जैमातागी वक्तो आज हम करजा करेंगे एक खास विषए के बारे में करजे से लेके कि जिन के उपर करजा है और करजा बढ़ रहा है कम नहीं हो रहा है उस करजे से मुक्ति कैसे पाएं इस विशे को चालू करने से पहले मैं आप से एक बात कुँँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें गंटी वाले बटन को दिक्वाएं लाइक और शेयर करें ताके आने वाली वीडियो आपको फूरी मिले तो विशे अब चालू करते हैं इस काम को करने के लिए इस प्रियोग को करने के लिए आपको एक हल्दी की गांट और कपूर की आवर्शक्ता पड़ेगी उसके बात नेवू की आवर्शक्ता पड़ेगी करना यह है कि इस कपूर को पीस के इस अत्यली पे तके नेवू की कुछ भूने इसके उपर डाले कपूर में और हल्दी से इस प्रकार गुमाएं ओम श्री लक्षमी नारायन नमा का चप करते हुए क्योंकि लक्षमी जी के पती नारायन है उनका जाप करना जरूरी है इस प्रकार से पूरी अत्यली पे गुमाएं ओम श्री लक्षमी नारायन नमा कहते हुए फिर दूसरी आतली पでは इसी प्रकार से गुमयें ओम शिजी लख्शमीन आरायं नमा कहते हुए आप पूरे शड़ा और विश्वास के इस काम गो करेंकि शड़ा-दाओ विश्वास यही सपलटन की और ले जाएगा और सपलता दिलाएगा आपर भगवान शिजी लक्षमीन नहरांड के चड़नों में प्रीशिवा को समर्श्विश करते हुए करजे से मुक्ति पाने का उपाय कर रहे हैं उसकी प्राफना करें और भगवान से प्राफना करें कि आपका करजा जल्द से जल्द समाप्त हो ऐसा करते हुए मैं आपसे एक बार फिर कहूंगा कि हमारे चै दो के साथ मैं आपसे पिजा चाहूंगा जय माचा की